डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हमें संश्लेषित बहुलक के बारे में समझेंगे। पिछले वीडियो में हमने बहुलक क्या है, बहुलक किसे कहते हैं, इसके बारे में समझा था। और बहुलक के दो प्रकार के होते हैं। बहुलक को दो भागों में बांटा गया है संश्लेषण के आधार पर। एक तो कृत्रिम बहुलक, देखिएगा ये रहा, कल अपन ने पढ़ा था प्राकृतिक बहुलक के बारे में, और दूसरा आज जो पढ़ रहे हैं अपन वो है संश्लेषित बहुलक या कृत्रिम बहुलक, ठीक है। और हमने ये भी पढ़ा था कि बहुलक है क्या। बहुलक का मतलब है कि जब छोटे छोटे सरल अणु आपस में मिलकर के एक उच्च अणुभार वाला बड़ा अणु बनाते हैं तो इसे अपन बहुलक कहते हैं। कहने का मतलब छोटे छोटे अणु मिलकर के एक बड़े आकार का अणु बनाते हैं, उसे अपन बहुलक कहते हैं। तो प्राकृतिक बहुलक तो प्रकृति में अपने आप स्वतः ही बनते हैं, इनमें मनुष्य का कोई सहयोग नहीं है। परंतु दूसरा जो प्रकार है संश्लेषित बहुलक, इनको प्रयोगशाला में, लेबोरेटरी के अंदर लैब में तैयार किया जाता है, मनुष्य द्वारा निर्मित है, इसलिए इनको संश्लेषित बहुलक या दूसरा नाम कृत्रिम बहुलक भी इनको कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मानव निर्मित बहुलक कृत्रिम बहुलक या संश्लेषित बहुलक कहलाते हैं। अब अपने सिलेबस में इस पाठ्य पुस्तक में तीन प्रकार के बहुलक हैं कृत्रिम बहुलकों में। कृत्रिम रेशे पढ़ेंगे अपन, प्लास्टिक के बारे में पढ़ेंगे अपन, और संश्लेषित रबड़ के बारे में पढ़ेंगे अपन, ठीक है। देखो रेशे जो कृत्रिम है उसी प्रकार से प्राकृतिक रेशे भी होते हैं, जैसे कपास के रेशे हैं, नारियल के रेशे हैं, जूट के रेशे हैं, ये और जंतुओं से प्राप्त होने वाले भी रेशे हैं, जैसे खरगोश वगैरह है उनके फर जो है उनसे रेशे प्राप्त होते हैं। तो इस प्रकार से प्राकृतिक रेशे जो पौधों से जंतुओं से प्राप्त होते हैं वो है, और कृत्रिम रेशे वो हैं जिन्हें प्रयोगशाला में बनाया जाता है, वो है कृत्रिम रेशे। तो आ, पहले अपन आज के इस वीडियो में कृत्रिम रेशों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, और अपने सिलेबस में तीन प्रमुख कृत्रिम रेशों का एग्जाम्पल दिया गया है। नाइलॉन छियासठ के बारे में पढ़ेंगे अपन, टेरिलीन के बारे में पढ़ेंगे अपन, और रेयॉन के बारे में पढ़ेंगे अपन। तो चलिए अपन सबसे पहले शुरुआत करते हैं नाइलॉन छियासठ के बारे में, जो कि एक कृत्रिम रेशा है नाइलॉन छियासठ। इसका नाम ही क्या है, नाइलॉन छियासठ, सिक्स सिक्स। नाइलॉन के कपड़े आपने नाम सुना होगा, अपन जब कपड़े यूज करते हैं तो नाइलॉन के कपड़े भी बनते हैं।
देखिए समझते हैं नाइलॉन छियासठ किससे बनता है। यह है एडिपिक अम्ल। अब देखिए जो एडिपिक अम्ल है यह एक छह कार्बन वाला यौगिक है, इसमें छह कार्बन होते हैं। ये आप संरचना देख पा रहे हो आपकी पाठ्य पुस्तक में एडिपिक अम्ल का सूत्र ये है। देखिए इसको बना रहा हूं यहां से, ये पूरा ये एडिपिक अम्ल है। ये एन जो है, एन तो बाहर है, यानी कि इनकी संख्या है। एडिपिक अम्ल जो एक अणु है इसकी एक नंबर ऑफ एडिपिक एसिड, ठीक है, या एन का मतलब नंबर ऑफ संख्या है, ठीक है, ये एडिपिक अम्ल है। तो देखो इसमें कार्बन यहाँ पर ये जो सी एच टू है, ये सी एच टू ब्रैकेट के अंदर बंद है, ये चार अणु है, यहाँ चार लिखा ना, तो चार तो ये हो गए, एक ये रहा पांच और एक रहा छह, तो छह कार्बन वाला है। एडीपी का मतलब कितने कार्बन होते हैं, छह, ठीक है। दूसरा इसमें हेक्सामेथिलीन डाइएमीन, ये भी छह कार्बन का है। नाम क्या है, हेक्सा। देखो हेक्सा, हेक्सा या हेक्सा एक ही बात है। हेक्सा का मतलब है छह, मोनो का मतलब एक, डाई का मतलब दो, ठीक है ना, ट्राई का मतलब तीन, टेट्रा का मतलब चार, पेंटा मतलब पांच, हेक्सा मतलब छह होता है। तो हेक्सा मेथिलीन, मेथिलीन जो है उसके छह अणु हैं। तो देखो ये रहा यहाँ पर, ये जो संरचना आपको दिख रही है, ये हेक्सा मेथिलीन, ये जो सी एच टू है ये मेथिल समूह है, और छह यहाँ पर देखो छह लिखा है तो हेक्सा मेथिलीन हो गया। और डाई एमिन, डाई का मतलब होता है दो, और एमिन यानी कि एमिनो समूह है, जो एन एच टू होता है उसे अपन एमिनो समूह कहते हैं, ठीक है। एन एच थ्री को अपन अमोनिया कहते हैं और एन एच टू को एमिनो। तो एक एमिनो समूह यहां पर है और एक एमिनो समूह यहां पर है, ठीक है। एक एन एच टू ये रहा और एक एन एच टू ये रहा, ठीक है। तो डाई यानी कि दो हो गए, दो एमिनो समूह है, एक और दो, और छह मेथिल है तो हेक्सा मेथिलीन। तो इस प्रकार से नाम हो गया इसका हेक्सामेथिलीन डाइएमीन, ये भी छह कार्बन का है। अब देखो यहां पर छह कार्बन, तो पहला छह का मतलब तो है एडीपी का मतलब छह कार्बन वाला, और दूसरा छह का मतलब है यहाँ हेक्सामेथिलीन डाइएमीन, ये भी छह कार्बन का है, तो नाम पड़ गया सिक्स सिक्स, नाइलॉन सिक्स सिक्स, ठीक है, नाइलॉन छियासठ इसको बोलते हैं, नाइलॉन सिक्स सिक्स अपन बोल सकते हैं। क्लियर? के संघनन से बनता है। अब देखो संघनन नाम जहां पर भी आए वहां क्या होगा, इन यौगिकों को अपन जोड़ेंगे, जैसे एडीपी अम्ल को और हेक्सामेथिलीन डाइएमीन को अपन जोड़ते हैं तो जल का अणु निकलेगा। संघनन का मतलब यहां पर अपन को जल का अणु निकाल देना है जब दोनों जुड़ते हैं तब। तो देखो ये रहा अपना, ये जो इतना आपको दिख रहा है इसको ब्रैकेट में बंद कर रहा हूं, आप इसको ब्रैकेट में बंद कर लीजिएगा यहां से यहां, ये वाला इस प्रकार से, ठीक है। तो ये डाई एडीपी का अम्ल है, तो एडीपी अम्ल की यहाँ पर ये जो OH है, इधर वाला ये OH, ठीक है, ये यहाँ के जो हेक्सामेथिलीन डाइएमीन का ये जो एमिनो समूह है NH2, तो इसका एक H इधर आ गया, इसको अपन इधर लिख दिया। वास्तव में क्या था, ये NH2 यहाँ था, परंतु यहाँ पर से एक H को अपन यहाँ हटा करके यहाँ लिख दिया, और इसका ये जो OH है ये यहाँ है, और इसका H, कहने का मतलब हेक्सामेथिलीन डाइएमीन का तो H और एडिपिक अम्ल का OH, ये दोनों मिलकर के एक जल का अणु बना लेंगे H2O, ठीक है, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन H2O, ये जल का एक अणु निकल गया। क्लियर? तो इस प्रकार से इन दोनों के मिलने से यहां पर देखो, यहां तो बिल्कुल ये क्या है, ये जो इतना भाग है ये आपको दिख रहा है, ये रहा, इधर और भी अणु जुड़े हुए हैं, ठीक है, ये बीच में सी एच टू फोर ये रहा, और यहाँ पर ये जो सी ओ, ये तो सी ओ ये भाग है, और यहाँ ये जल का अणु तो निकल गया, ठीक है, ये निकल गया यहाँ पर जल का अणु। यहाँ क्या बचा, एन एच, ये एन एच ये रहा, ये सी एच टू सिक्स वाला ये भाग ये रहा, और ये भी एन एच, यहाँ एन एच टू जो है एन एच ये रहा, आगे और जुड़ा हुआ है इधर भी, इधर भी और इसमें यौगिक जुड़े हैं और इधर भी और यौगिक जुड़े हैं, किसके, एडीपी अम्ल और हेक्सामेथिलीन डाइएमीन के। तो इस प्रकार से जुड़ करके एक लंबी श्रृंखला बना लेते हैं, बहुत सारे अणु जुड़ जाते हैं तो बहुलक कहलाते हैं। बहुलक का मतलब क्या होता है, बहुत सारे अणु, ठीक है। ये जो बनता है इसका नाम है नाइलॉन छियासठ। बहुत सरल है, आपको केवल दो ये नाम याद रखने हैं और इनको जोड़ करके जल का एक अणु निकाल देना है। जल का अणु निकलते ही यहाँ पर ये, ये जो सी ओ और एन एच टू ये एक बंध बन गया। यहाँ पर बीच में देखो सी ओ तो ये रहा, ये भाग वाला, ये वाला भाग, और एन एच टू वाला भाग ये यहाँ पर है। एच टू निकलते ही इन दोनों बीच में एक बंध बन जाएगा, ये बंध बन गया, ये वो बंध ये रहा, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने नाइलॉन छियासठ किस प्रकार से तैयार किया जाता है इसके बारे में समझा। आपको एक बात और बता दूं, नाइलॉन छियासठ जो है इसका एक नाम और है, चाहे तो आप नोट कर सकते हो, यहाँ अपनी किताब में लिख सकते हो। इसका नाम पॉलीएमाइड भी है। क्या नाम है इसका नाम, मैं लिख रहा हूं यहाँ पर, आप भी लिख सकते हो यहाँ पर पॉलीएमाइड, ठीक है, पॉलीएमाइड इसको कहते हैं। पॉलीएमाइड क्यों कहते हैं, क्योंकि देखो ये ए है, ये पर यहां पर ये जो सी ओ ओ, ये सी ओ है, दिख रहा है ना आपको सी ओ, और ये एन एच, ये रहा सी ओ, ये भाग एडीपी अम्ल का, और एन एच हेक्सामेथिलीन डाइएमीन वाला भाग। तो ये सी और एन एच के बीच में जो बंध बनता है, ये बंध, ये इस बंध को कहते हैं अपन एमाइड बंध कहते हैं। इस बंध का नाम क्या है, इस बंध का नाम एमाइड बंध है। और जब बहुत सारे एमाइड बंध बन जाएंगे, क्योंकि आगे भी बहुत सारे इसके अणु जुड़े हुए हैं एडीपी अम्ल के और हेक्सामेथिलीन डाइएमीन के, बहुत सारे जुड़ते हैं, तो बहुत को कहते हैं पोली, तो नाम पड़ गया पॉलीएमाइड, ठीक है, इसलिए इसको पॉलीएमाइड भी कहा जाता है। तो मेरे ख्याल से आपके समझ में आ गया होगा किस प्रकार से हम नाइलॉन छियासठ का निर्माण करते हैं। तो लिए अब अपन देखेंगे इसका उपयोग। देखो एग्जाम के अंदर दोनों प्रकार से क्वेश्चन आएगा कि नाइलॉन छियासठ क्या है या नाइलॉन छियासठ का संश्लेषण कैसे किया जाता है, और इसका उपयोग, उपयोग बहुत जरूरी है क्योंकि अपन दैनिक जीवन में महत्वपूर्ण जो कार्बनिक यौगिक हैं उनके बारे में पढ़ रहे हैं, तो ये हमारे दैनिक जीवन में कहाँ काम आता है।
पहला पॉइंट तो है मशीनों में गियर। मशीन में जो गियर होता है, मोटर गाड़ी में भी गियर होते हैं अपने, गियर बॉक्स जो होता है वहां। और बियरिंग बनाने में, बियरिंग यानी कि जो बेयरिंग होता है जो कि घर्षण को कम करता है, इस प्रकार से गोल होते हैं ना बेयरिंग, इसमें अपने साइकिल के अंदर देखा अपने ना पहियों में लगे होते हैं, पेडल में लगे होते हैं ये बियर, ठीक है, बेयरिंग बनाने में। दूसरा पॉइंट है कि टायर, टायर के अंदर भी इसका प्रयोग किया जाता है। कपड़े, नायलॉन के कपड़े बनते हैं, चिकने कपड़े होते हैं जो कि सूखने में आसान होते हैं, जल्दी सूख जाते हैं, ठीक है। कॉटन के कपड़े, उनमें जल अवशोषण की क्षमता ज्यादा होती है, इसलिए कॉटन के कपड़े जो हैं वो उनको सूखने में अधिक समय लगता है। नायलॉन के कपड़े चिकने होते हैं, जल्दी सूख जाते हैं, पानी को अवशोषित कम करते हैं। रेसे, कृत्रिम रेसे तो है रेसे बनाने में, इन रेसों से अपन क्या बना लेंगे, रशिया बना लेंगे। नायलॉन की छियासठ की जो रशिया है वो बनी बनती है। ब्रश बनता है, ब्रश जो टूथब्रश करने वाला ब्रश बन सकता है, कपड़े धोने वाला ब्रश बन सकता है। ये ब्रश बनाने के अंदर भी इसका उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से हमने पहला पढ़ा नायलॉन के बारे में, और अब जो दूसरा है वो है टेरिलीन। टेरिलीन के बारे में समझेंगे। देखो टेरिलीन क्या है, यह है एथिलीन ग्लाइकोल। देखो इसके अंदर भी दो चीजें हैं, एथिलीन ग्लाइकोल है एक तो, दूसरा है टर्थेलिक अम्ल, ठीक है। तो देखो ये तो रहा टेरथेलिक अम्ल, टेरथेलिक एसिड। टेरथेलिक एसिड को याद करने का तरीका आपको बता दूं क्या है। देखो इसके अंदर इसको ब्रैकेट में बंद कर लीजिए, इतना यह टेरथेलिक अम्ल है। बीच में आपको एक बेंजीन वलय बनाती है, बनानी है। ये बेंजीन है यानी कि ये कार्बन जुड़े हुए हैं यहाँ पर, ये छह कार्बन है, एक कार्बन, दो, तीन, चार, पांच और छह, हाइड्रोकार्बन है ये, ठीक है। ये यहाँ पर ओ नहीं है, कहीं आप सोचो कि ऑक्सीजन है, ये एक रिंग है यानी कि ये वलय में है, ठीक है। छह कार्बन यहाँ पर एक रिंग में जुड़े हुए हैं आपस में, एक वलय बनाते हैं। तो ये बेंजीन वलय है। बेंजीन वलय के इधर भी आपको जोड़ना है सी ओ ओ एच और इधर भी आपको जोड़ देना है सी ओ ओ एच, ठीक है। इसको आप लिखोगे, बार बार प्रैक्टिस करोगे। पहले आपको बेंजीन बनाना है इस प्रकार से, छह कार्बन वाला ये बेंजीन वलय बनानी है, और इधर भी आपको सी ओ ओ एच जोड़ देना है, इधर भी सी ओ ओ एच जोड़ देना है, बन गया टेरथेलिक एसिड, ठीक है, टेरथेलिक अम्ल बन गया। दूसरा इधर देखिए आपको बनाना है ethylene glycol, ethylene ethyl, ethyl समूह यानी कि दो कार्बन वाला, ये रहा दो कार्बन वाला एथिल, एथिलीन ग्लाइकोल। इधर भी आपको ओ एच जोड़ देना है और इधर भी आपको ओ एच जोड़ देना है। क्लियर, बहुत इजी है। देखो ये आपको देखने में बहुत बड़े लग रहे हैं, ये सूत्र जो आपको दिखते हैं कि टेरथेलिक अम्ल का सूत्र कैसे याद होगा, इनको तरीके से याद कीजिएगा, ठीक है। बीच में पहले बीच वाला बनाइए, उसके बाद दोनों तरफ उसको जोड़ दीजिए, सेम है। इसमें बीच वाला बना लिया, बना दिया अपन एथिलीन, और ये OH इधर जोड़ दिया, OH इधर जोड़ दिया, बन गया एथिलीन ग्लाइकोल। क्लियर। और यहां पर देखो क्या लिखा है, इनके संघनन से बनता है। मैंने अभी बताया था संघनन का मतलब है जल का अणु बाहर निकल जाएगा। तो यहां देखो जब दोनों जुड़ेंगे, ये यहां से मैं बना रहा हूं, ये एक जल का अणु ये निकल गया, ठीक है ना, ये एच एच ओ, तो एच टू ओ, ये जल का अणु बाहर निकल जाता है।
तो देखिए यहाँ से अपन ने तो ये यहाँ लिख लिया, ये सी ओ, ये इधर एच, इधर भी जल का अणु बाहर निकलेगा एक, ठीक है। ये बीच में ये बेंजीन वाले, यहाँ पर बेंजीन वाले आ गई, और ये यहाँ पर सी, ये जो ओ वाला भाग है, ये वाला भाग ये आ गया, ठीक है ना। और ये जल तो निकल गया था यहाँ पर, ये वाला भाग यहाँ से अलग हो गया। यहाँ क्या इधर फिर ये सी एस टू, ये रहा सी एस टू, ये भी सी एस टू, ये सी एस टू, और ये एच ओ एच है इधर, और यहाँ जुड़ा हुआ है जल का अणु और निकल जाएगा इधर। कहने का मतलब टर्थेलिक अम्ल और एथिलीन ग्लाइकोल, तो यहाँ पर एक एक अपने यौगिक लेकिन को समझा है, जब बहुत सारे जुड़ेंगे तो बहुलक बन जाएगा, यानी कि बहुत सारे टर्थेलिक अम्ल के अणु जो हैं और बहुत सारे एथिलीन ग्लाइकोल के अणु हैं, ये सब मिलकर के आपस में टेरिलीन बनाएंगे, ठीक है। अब देखो ये जो इसका नाम है, यहां खास बात जो है देखो इसमें एक नाम इसका और है, नीचे लिखा हुआ है पॉली एथिलीन टर्थेलेट बहुलक, यानी कि पॉली एथिलीन टर्थेलेट, टर्थेलिक से तो बन गया टर्थेलेट, और एथिलीन यहां एथिलीन ग्लाइकोल से बन गया एथिलीन, ठीक है। और पॉली मतलब बहुत सारे, बहुत सारे क्या है, एथिलीन ग्लाइकोल है और टर्थेलिक अम्ल है, इनके मिलने से पॉली एथिलीन टर्थेलेट बहुलक बनता है, इसे टेरिलीन कहते हैं। क्लियर? तो हमने यहां पर जो टेरिलीन है उसका संश्लेषण कैसे किया जाता है उसको समझा। दूसरा अब अपन देखेंगे इसमें, देखो ये जो टेरिलीन है इसकी मैं आपको खास बात बता दूं, इसे टेरिलीन का एक नाम और है, वो, वो आपको बताना चाहता हूं मैं। देखो टेरिलीन का एक नाम अलग जो है वो है पॉलीएस्टर, इसको पॉलिस्टर भी कहते हैं। पॉलिस्टर क्या आपने सुना होगा, पॉलिस्टर, ठीक है, क्या कहते हैं इसको, पॉलिस्टर भी कहते हैं, लिख लीजिएगा आप पॉलिस्टर, ठीक है। और इसे डेक्रोन भी कहते हैं, देखो एक नाम और आ गया आपकी किताब में लिखा हुआ भी है, इसे डेक्रोन भी कहते हैं, ठीक है। और एक तीसरा नाम और है, देखो यहां लिखा है पॉली एथिलीन टर्थेलेट, तो शॉर्ट में इसको कहेंगे पी, पी मतलब पॉली, ई का मतलब एथिलीन और टी का मतलब टर्थेलेट, पी ई टी, इसको पी ई टी भी कहते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म है पॉली एथिलीन टर्थेलेट, ये भी आपको याद रखना है। तो इस प्रकार से इसके कई नाम हो गए, टेरिलीन तो उसका नाम है ही है, डेक्रोन भी नाम है, पॉलिस्टर भी है, और यहाँ पर पीईटी पेट ये भी है। अब आपको सर ये पॉलिस्टर नाम कैसे पड़ा, देखो इसमें एस्टर बंध होता है। जिस प्रकार से हमने नायलॉन पढ़ा था कि देखो नायलॉन के बारे में अपन ने पढ़ा था कि यहाँ पर इसमें इसे पॉलीएमाइड भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये सी ओ एन एस टू के बीच में जो बंध है इसको एमाइड बंध बनता है, इसलिए इसको पॉलीएमाइड भी कहा जाता है। उसी प्रकार से यहाँ पर ये जो बंध बना है इसके अंदर, इसमें टेरिलीन के अंदर कौन सा, यहाँ ये जो बंध है ये वाला, ठीक है, मैंने तो ये है अपना, ये ओ इधर, ये सी ओ इधर हो गया, इधर सी एस टू, तो यहाँ पर ये जो बंध बनता है इस बंध का नाम जो है वो एस्टर बंध है। कौन सा बंध है? एस्टर बंध। तो एस्टर बंध के कारण नाम पड़ गया पॉलीएस्टर। पॉली मतलब बहुत सारे एस्टर बंध है, ठीक है, इसलिए इसको पॉलिस्टर भी कहते हैं, शॉर्ट में पॉलिस्टर कहा जाता है। अब पढ़ेंगे इसके उपयोग के बारे में। इसका उपयोग कपड़े बनाने में पॉलिस्टर के कपड़े होते हैं। नाव की पाल, नाव जो नदी में समुद्र में तैरने के लिए जो अपन आवागमन के साधन के लिए काम में लेते हैं, ट्रांसपोर्ट के लिए काम में लेते हैं नाव। बेल्ट, बेल्ट जो अपन कमर पे बांधते हैं, जिसे अपन हिंदी में पेटी कहते हैं। बेल्ट जो शब्द है वो अंग्रेजी का शब्द है, हिंदी में बेल्ट को पेटी कहा जाता है, पेटी, ठीक है। चुंबकीय टेप बनाने में, अपने चुंबकीय टेप और फिल्म आदि बनाने में किया जाता है। तो इन सब के अंदर इसका प्रयोग किया जाता है। और अंत में अपना जो कृत्रिम रेशा है वो है रेयॉन। क्या है? रेयॉन। अब देखो रेयॉन के लिए आपको किसी प्रकार का कोई आपको सूत्र या अनुसूत्र याद नहीं करना है। आपको रेयॉन वाले पॉइंट में कुछ जो बातें लिखी है वो मैं बता रहा हूं क्या क्या है। जो कागज है, अब आपको सर कागज, कागज कहां से आया? देखो कागज जो है वो भी पौधों से प्राप्त होता है, पौधों से तैयार किया जाता है। और पौधों के अंदर आपको पता है कि पौधे की जो कोशिकाएं हैं उन कोशिकाओं के बाहर कोशिका भित्ति होती है जो कि सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। इसलिए कागज के अंदर भी क्या होता है? सेलुलोज होता है। यहां ब्रैकेट का मतलब यह है कि कागज के अंदर सेलुलोज होता है और कागज किससे तैयार किया जाता है? पौधों से। जैसे बांस की पत्तियां हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे पौधे हैं जिनके पत्तियों को सड़ा गला करके और उनसे कागज तैयार किया जाता है। अपने जो किताब का जो कागज है वो पौधों से ही तैयार होता है, ठीक है। तो पौधे जो है पादप है उनके अंदर सेलुलोज होता है। तो कहने का मतलब अपन सेलुलोज काम में ले रहे हैं, इसलिए कागज से भी बना सकते हैं या सेलुलोज आ जाए तो सेलुलोज से भी बना सकते हैं। को सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में, कहा सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि एन ए ओ एच, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है। सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि एक क्षारीय पदार्थ है, क्षार है, ठीक है, हमने अम्ल क्षार वाले पाठ में पढ़ा था। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में इसको भिगो करके साफ किया जाएगा। पहले किसको साफ करेंगे? कागज यानी कि सेलुलोज को सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में भिगो करके साफ कर लेंगे। देखो इसमें तीन चरण है, तीन पॉइंट है। पहली स्टेप हो गई कि सेलुलोज को सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में डुबोया और उसको साफ कर लिया अपन ने, ठीक है। दूसरा अपन आगे पढ़ेंगे, इसे अब देखो क्या करेंगे, इसे कार्बन डाइसल्फाइड, देखो कार्बन ये रहा कार्बन, और डाई का मतलब होता है दो, ये रहा दो, क्या है दो, सल्फर है, सल्फर या गंधक एक ही बात है, तो सल्फाइड हो गया। तो कार्बन डाइसल्फाइड के घोल में में घोल कर इसको घोल लेंगे, ठीक है। किसको, जो अपन ने अभी साफ किया था सेलुलोज के अंदर, सेलुलोज को सोडियम हाइड्रोक्साइड के अंदर साफ किया है, उसको कार्बन डाइसल्फाइड के अंदर घोल लेंगे अपन, ठीक है, और घोल करके सेलुलोज का विलयन प्राप्त कर लेंगे। अब ये जो सेलुलोज का विलयन प्राप्त करते हैं कि इसका विशेष नाम है जो कि आपके आगे भी काम आएगा, ठीक है, आप थोड़ा सा इसको समझिएगा। ये जो सेलुलोज का विलयन जिसको कार्बन डाइसल्फाइड के अंदर अपन ने घोला है, इसको विस्कोस कहते हैं। क्या कहते हैं, आप लिख सकते हो अलग से, मैं लिख देता हूं वी आधा स, ठीक है, और को ये क्या है, को और स, इसको विस्कोस कहा जाता है, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आपकी किताबें नहीं लिखी हुई आप लिख सकते हो। ये जो विलयन प्राप्त किया है ना, इस विलयन का नाम क्या है, विस्कोस नाम है। अब इस विस्कोस को क्या करेंगे, यानी कि इस विलयन को महीन छिद्रों से, तीसरा चरण आ गया, ठीक है, इस विलयन को महीन छिद्र से में से प्रवाहित करके तनु सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि एच टू एस ओ फोर, अब सल्फ्यूरिक अम्ल काम में आ रहा है, H two S O four के अंदर छोड़ दिया जाएगा, ठीक है। ये जो रेशे हैं इनको महीन छिद्रों में से निकालेंगे और इनको तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के अंदर छोड़ दिया जाता है और इससे रेयोन के महीन चमकदार रेशे बन जाते हैं। यानी कि रेयोन जो है, अगर आपसे पूछा जाए, ये पूर्ण रूप से कृत्रिम रेशा नहीं है, इसके अंदर प्राकृतिक प्रकृति से प्राप्त करके इसको बनाया जाता है। प्रकृति से कैसे, जैसे कागज नाम आया था, कागज कैसे बना, कागज तो पेड़ पौधों से बना है, ठीक है। इसलिए रेयोन जो है ये पूर्ण रूप से संश्लेषित रेशा नहीं है, ये संश्लेषित तो है, अपने इसको बनाया तो है, परंतु इसका स्रोत क्या है, किससे प्राप्त किया, सबसे पहले अपन सेलुलोज से बना रहे हैं, तो सेलुलोज जो है वो पौधों से प्राप्त किया जाता है, तो इसलिए इसको पूर्ण रूप से संश्लेषित रेशा भी, संश्लेषित रेशा नहीं कहा जाता है, ये प्राकृतिक बहुलक से बनता है, ठीक है। और ये जो रेयोन है इसको कृत्रिम रेशम भी कहते हैं। देखो रेशम तो, रेशम का जो धागा है वो रेशम कीट से प्राप्त होता है, अपने एक पार्ट भी आएगा उसमें अपन देख लेंगे। दैनिक जीवन में जो अपने महत्वपूर्ण जो <clears throat> खाद्य पदार्थ हैं, जिसके अंदर अनाज है, दाल है, सर, तेल वगैरह है, औषधीय पौधे हैं, ठीक है, जंतुओं के अंदर जैसे मधुमक्खी, शहद है, रेशम है, वो सारे अपन पढ़ेंगे। तो रेशम जो है, रेशम का जो धागा है वो एक कीट से प्राप्त होता है, रेशम कीट से, बोम्बेक्स मोराई नाम का एक कीट होता है। तो इसे अपन क्या कहते हैं, कृत्रिम रेशम कहते हैं। याद रखिएगा रेयोन को क्या कहा जाता है, रेयोन जो अपन पढ़ रहे हैं इस रेयोन को कृत्रिम रेशम कहा जाता है। आप लिख सकते हो, इसका दूसरा नाम, अन्य नाम भी आप नोट कर लीजिए, अपनी किताब के अंदर आप लिख लीजिएगा, ठीक है।
तो इस प्रकार से हमने यहाँ रेयॉन के बारे में समझा और अंत में अपन बात करेंगे रेयॉन का उपयोग क्या है अपने दैनिक जीवन में, वस्त्र कपड़े बनाने में, धागे, दरिया, दरी पट्टी वगैरह जो है आदि बनाने में काम आता है। तो आज के इस वीडियो में हमने संश्लेषित जो बहुलक है, देखो हमारा अपना पॉइंट क्या था, संश्लेषित बहुलक, और संश्लेषित बहुलक में कृत्रिम रेशम रेशे सॉरी और प्लास्टिक और संश्लेषित रबड़ अपन को पढ़ने हैं। इनमें से अपन ने कृत्रिम रेशम के, कृत्रिम रेशों के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने तीन अपने सिलेबस के अंदर है। नाइलॉन छियासठ के बारे में समझा कि नाइलॉन छियासठ कैसे बनता है और उसका क्या उपयोग है, टेरिलीन के संश्लेषण का के बारे में समझा और उसके उपयोग समझे। उसी प्रकार से अंत में हमने रेयॉन का संश्लेषण और रेयॉन के उपयोग के बारे में जानकारी प्राप्त की। अगले वीडियो में हम संश्लेषित बहुलक के अंदर प्लास्टिक के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इसी के साथ हम वीडियो को समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।